हेलो फ्रेंट्स, AVS की पार्ट साला में आज अभी लोगों का स्वागत है आज हम लोग बात करेंगे क्लास 12 मैस से लेवस के बारे में किस यूनिट से कितने मार्क्स का फूचा जाता है और इसमें से कौन से यूनिट सबसे जादा इयुट्न है जिसमें मार्क्स ग्यील किए जा सकते हैं यहां पर सबसे पहले हम लोग देखेंगे सबसे पहली यूनिट है जो दिया गया है संबंद यहों फ़लन इसमें relation and function जो कि किदरे marks का आता है इन marks का और इसमें सब्मंद और फलंग में सबसे पहले हम पढ़ेंगे सब्मंद के बारे में कि किस function का किस से क्या relation होता है फिर उसके बाद फलंग पढ़ेंगे कि कौन सा फलंग इस टाइब से होता है फिर उसके बाद दोसी विट आ जाती है हमाने लोगों की अलजिबरा की यानि भीजगरी जो की 13 मांक्स की पूंची जाती है और फिर उसके बाद आते हैं कलंग सबसे इंपार्टन यूनिट्स है क जिसनगे से सबस्याद मांक का पूंचा जाता है और कलंग चालंग स काल्ग समसें सबसे यढदा जो पूंचा जालता है इसमें ऊथा चार्टा करते credited कार्ति फिर उसके बाद इस्टार्टन antagonist कि फिर उसके बाद ना्समें आता है संखता चैप्टर हो टेयूर्टा होत Nas पूछा जाता है 44 marks का जो सबसे आदा important है इसी से आता है 44 marks का अगर इसको अच्छे से students बैयर कर लें तो ज्यादा से ज्यादा जो problems है वो साल की जा सकती है फिर उसके बाद हम लोग आगे आ जाते हैं जाने की वेक्टर एंड ट्री डैमेंसियल जमेंट्री जो की हमाया पूचा जाता है लगभग 17 marks का इसमें पहले लाइनों के बारे में उनके पीछ के जमेंट्री में क्या क्या आएगा फिर उसके बार एक लाइन एक तल के बारे में दिया जाता है इस टाइब से इसने लगभ आते हैं राइकिक प्रोग्रामन जो की डीनियर प्रोग्रामिंग यह 6 marks का पुंचा जाता है और यह सबसे जो कहा जाया है कि सबसे इजी चैप्टर में आता है इसमें थोड़ी सी थोड़ी सी विएकर प्रप्रेशन कर ले तो ज्यादा से ज्यादा इसमें मार्स के जा सकती और लास्ट में जो सबसे लास्ट का चैप्टर आता है यानि प्रोग्राइटी यह आता है 10 marks का और सबसे ज्यादा जो प्रॉघ्लम्स ग्रीयेट होती हिसी चैप्टर से लगभागाती है प्रोग्राइटी से कि सर कहां पर इक इसकी इवेंड्स होती है कहां पर फोलिवेट का से ले बस और इसमें यह चीजे इस क्रम में पूछी जाती है अब हम लोग देखेंगे पेपर पैटर्ण के बारे में कैसे पेपर पूछा जाता कौन सा क्वेश्चन कितने कितने मार्स का आता है जो सबसे पहले आते हैं इसमें बहुविकल्पी प्रिष्ट यानि कि आप क्वेश्चन रखते हैं तो टोटर मिला अगर के यह भी फाइक मार्स के हो गए फिर इसके बाद जो आता है अत्र लगुतरी कुश्चन यह भी आते हैं तैकि यह पहले वाले अत्र लगुतरी कुश्चन की तुर्णा में थोड़ा सा लांग टाइब में होते हैं इस हिसाब जो लगुतरी टाइप के कुश्चन आते हैं वो दो पार्ट में दिये रहते हैं फस्ट पार्ट में जो होते हैं इसमें छे कुश्चन रहते हैं उसमें से पांच करने होते हैं फिर उसके बाद नीचे वाले सेकेंड पार्ट में भी छे कुश्चन दिये होते हैं और उसमें फिर उसके बाद हम लोग आ जाते हैं दे घुत्री question यानि या या यह तीन question दिया होते और यह 3 question प्रत्य जो होता है question 8 marks का तो कुल मिला करके 24 marks गया को फिर उसके बाद अगर इसको हम लोग total करते हैं तो यह total add हो करके हमारा इंदना हो जाता है 100 marks का total paper pattern होता है और हमको इसके लिए time दिया होता है 3 and 15 minutes यानि कि 3 hour उसके और 15 minutes question paper पढ़ने के लिए और इसमें आप लोगों को ये तो पता ही होगा कि 100 marks में से 1 by 3 यानि 33 marks लाने फुत्ते हैं पास होने के लिए अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो paper, python और syllabus आप लोगों को पता चल गया हो कि कौन question कितने नंबर का पैसे पूंचा जाता है तो वीडियो लाइक करें, share करें और subscribe करना बिलकुल नहीं